हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर। MCQ series के नेक्स्ट पार्ट में हम लोग आज 191 नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग अगर वीडियो को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करा करिए, और अगर आप लोग ने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं 191 नंबर क्वेश्चन से। 191 नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि शीट मेटल के कार्य में ग्रूवर का उपयोग क्या होता है। ऑप्शन नंबर ए है सीम को रिलीज़ करना, ऑप्शन नंबर बी सीम को कंप्रेस करना, ऑप्शन नंबर सी सीम को क्लोज करना, या option number D seam operation के दौरान स्ट्रेस से राहत। तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सीम को क्लोज करना। सीम को क्लोज करने के लिए इसका किया जाता है। आगे हम लोग कुछ चीज़ें और देखेंगे ग्रूवर के बारे में। सबसे पहले हम इसका डायग्राम देख लेते हैं। चलिए, ये देखिए ग्रूवर का डायग्राम है। ये आपका ग्रूविंग टूल है, ये आपका ग्रूविंग टूल है, ये पूरा, ये शैंक है आपकी और ये हेड है आपका। ये क्या है आपका ग्रूविंग हेड है आपका। और एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जो ये सिरा आपका है, इसके नीचे का सिरा, ये जो आप देख रहे हो, ये होता है कि इसको बोला जाता है कि एक तो एक खांचा रहता है जिसको हम लोग रेसेस बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, रेसेस होते हैं। तो ये है क्या, ये एक ग्रूवर जो होता है एक प्रकार का क्या है, हैंड टूल है। कैसा है ये, एक प्रकार का हैंड टूल है। क्या है, हैंड टूल है। और इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, सीम को लॉक करने के लिए। सीम को, जहाँ हमको सीम को लॉक करना होता है, क्या करना होता है, सीम को, सीम को लॉक करना होगा, वहाँ हम लोग ग्रूवर का यूज़ करते हैं। अब क्या होता है, इस टूल का ये जो ये वाला सिरा होता है, ये वाला जो सिरा होता है इसका, अब इसमें एक खांचा बना जाता है। जैसा आप देख रहे हो ये जो खांचा इधर बना हुआ है, इस खांचे को ही रेसेस कहते हैं। और रेसेस जो होता है अलग-अलग साइज का होता है, ऐसा नहीं एक ही साइज का होता है, क्योंकि सीम भी जो हम लोग बनाते हैं वो भी अलग-अलग साइज की बनाते हैं, इसलिए रेसेस जो होता है वो भी अलग-अलग साइज का रहता है। अगर हम लोग देखेंगे, बात करेंगे तो आमतौर पर जो ग्रूवर होता है उसकी चौड़ाई जो होती है, ग्रूवर, ग्रूवर की जो चौड़ाई होती है, किसकी चौड़ाई, जो नीचे ये जो बोल रखा है ये इसकी, इसकी जो चौड़ाई होती है वो जो होती है सीम जो हम लोग बनाते हैं उसके फोल्ड की 1.5 गुना होती है। कितनी, 1.5 गुना हम लोग लेते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। चलिए चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन। तो इसका राइट आंसर क्या था, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, सीम को क्लोज करने के लिए। आगे चलते हैं 192 नंबर क्वेश्चन में। 192 नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि हल्की असेंबली के काम में कौन सा रिविट का एक मिनट, कौन से रिविट का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन है, option number A pan head rivet, option number B snap head rivet, option number C counter sunk rivet या option number D conical head rivet. तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर है option number D conical head rivet. जो कॉनिकल हेड रिविट होती है उसका प्रयोग किया जाता है हल्के कार्यों के लिए। अब आप ये जो पैन हेड रिविट है, स्नैप हेड और काउंटर संक हेड रिविट है, इसका मैंने डिटेल मैंने पिछली वीडियो में दिया है, आप लोग उधर जाके इसको देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आगे चलते हैं 193 नंबर क्वेश्चन में। 193 नंबर क्वेश्चन बोला गया है रिविट हेड के दूसरे छोर को बनाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? Option number A dolly, option number B drift, option number C rivet set या option number D rivet snap. तो इसका राइट आंसर है 193 का option number D rivet snap. तो रिविट स्नैप का होता है कि एक पंच टाइप का होता है जिसका जो, जो खो, कुछ खोखला होता है। ये खोखला भाग कैसा रहता है, ये ऐसा रहेगा। ये जो खोखला भाग जो होता है ये हेड की आकृति में होता है, इसीलिए रिविट सेट के बाद हम लोग रिविट स्नैप का प्रयोग करके हम लोग रिविट का हेड बनाते हैं। आगे चलते हैं। आगे चलने से पहले मेरी आप लोग से एक सजेशन है कि अगर आपको डॉली, ड्रिफ्ट या रिविट सेट के बारे में पढ़ना, आप पिछले वीडियो में जाके आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिलेगा। 194 नंबर क्वेश्चन में हम लोग चलते हैं। इसमें बोला गया sheet metal work में इस नॉच का क्या नाम है। ऑप्शन देख लेते हैं हम लोग। Option number A V notch, option number B तिरछी नॉच, या option number C square notch या option number D straight notch. तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर होगा option number C square notch. Square notch, इसमें जो है आप लोग को स्क्वायर नॉच दिख नहीं रही है, हम इसको दूसरे डायग्राम के थ्रू देखेंगे स्क्वायर नॉच आखिरकार है क्या। चलिए देखते हैं दूसरा डायग्राम को। ये देखिए स्क्वायर नॉच है। इसमें क्या मतलब है इसका स्क्वायर नॉच का, कि जो ये वाला सिरा आप देख रहे हो ना, ये सब सिरे जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, ये यही आपका नॉच है। इसको क्या करता है, करना होता है कि जब हम कोई वर्गाकार डिब्बा बनाते हैं, कोई वर्गाकार हमको डिब्बा बनाना है तो उसके किनारों को क्या करना पड़ेगा, हमको 90 डिग्री पर मोड़ना पड़ेगा। तो उसके कोनों को इसी 90 डिग्री मोड़ने के लिए जो कॉर्नर वाले सिरे होते हैं, ये वाले जो सिरे होते हैं ये सब, इसमें क्या करते हैं हम लोग 90 डिग्री पे कटिंग कर देते हैं दोनों को, फिर उसके बाद उसको फोल्ड करते हैं। तो यही जो सिरे होते हैं यही नॉच कहलाते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में अच्छा, इसका आंसर क्या था? इसका आंसर था option number C square notch. आगे चलते हैं 195 नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें बोला गया है कि आ, पैनल बीटिंग को होलो करने के लिए किस प्रकार का मैलेट उपयोग किया जाता है। ऑप्शन देखते हैं। Option number A brass mallet, option number C rubber के मैलेट, ऑप्शन नंबर डी लकड़ी का मैलेट या option number D bossing mallet. तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर है option number D bossing mallet. Bossing mallet का हम लोग डायग्राम देख लेते हैं, देखने में कैसा लगता है।
ये देखिए बॉसिंग मैलेट है हमारा। ये देखिए इसके क्या है कि इसमें ध्यान दीजिएगा, बॉसिंग मैलेट में दोनों सिरे जो होते हैं हमारे कैसे होते हैं, गोल होते हैं, लकड़ी का होता है। और इसका प्रयोग कहाँ किया जा रहा है, देखिए इसका जो प्रयोग किया जाता है, ये हमारी चादर थी, पहले एक फ्लैट चादर थी, इसको हम लोग से हैमरिंग करते करते इंटरनल हैमरिंग करते हैं। कैसे करते हैं हम लोग, इंटरनल हैमरिंग करते हैं। तो करने से क्या होता है कि इसका जो उभार आ जाता है अंदर, हैमरिंग करने से क्या होता है कि उभार आने लगता है। उभार आते आते ये एक ऐसा आ, बोला जाए तो सर्कुलर शेप ले लेती है, इस वजह से इसका प्रयोग किया जाता है। तो इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, इसका प्रयोग किया जाएगा मान लो कोई चादर है, उससे हमको पाइप बनानी है या फिर कोई कंटेनर बनाना है, तो उसको क्या करना पड़ता है, हमको बाहर से ठोकने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसका हमारा राइट आंसर क्या था, option number D bossing mallet था राइट आंसर। आगे चलते हैं 196 नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें देखें क्या बोला गया है, इस रिविटिंग में क्या दोष है। एक डायग्राम दे रखा है, ऑप्शन देखें क्या दे रखा है। ऑप्शन नंबर ए है प्लेटों के बीच में बर है, option number B rivet head centre में नहीं है, ऑप्शन नंबर सी बहुत ज़्यादा अलाउंस दिया गया है, या फिर option number D plate hole plate पर होल एक सीध में नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं ये होल सीधाई में नहीं है, तभी देखिए एक इधर अलाउंस पता चल रहा है, एक इधर अलाउंस पता चल रहा है। और ये अगर जॉइंट की बात करेंगे तो ये कैसा जॉइंट है, ये एक लैप जॉइंट है, जिसको हिंदी में चढ़ाव जॉइंट भी बोला जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन 197 नंबर क्वेश्चन है। इसमें बोला गया है एक पक्ष के साथ एक सर्कल के चाप को बनाने के लिए किस स्टेक का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन देखते हैं। Option number A funnel stake, option number B hatchet stake, option number C half moon stake, या फिर ऑप्शन नंबर डी बीक और बीक आयरन। तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है हमारे पास option number C half moon stake. जो हाफ मून स्टेक होता है इसका प्रयोग ही हमको सर्कल बनाने के लिए किया जाता है, क्योंकि इसका क्या होता है कि अगर इसका डायग्राम हम लोग देखेंगे तो चलिए डायग्राम देख लेते हैं। तो डायग्राम देखते हैं, चलिए ये हमारा डायग्राम है। अब यहाँ आप लोग अगर ध्यान देंगे तो इसका देखिए ये जो हेड वाला सिरा है, ये जो हेड वाला आप सिरा देख रहे हो, ये कैसा है, एक हाफ राउंड के समान है, चंद्रमा के आकार में हाफ राउंड के समान है। और इसका किनारा जो देखेंगे आप, किनारा जो है अंदर की तरफ देखिए तिरछा है, अंदर की तरफ ध्यान से देखिए तो अंदर की तरफ तिरछा रहता है, ठीक है। और इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, फ्लेंज बनाने में, जो शीट होती है उसके फ्लेंज बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए चलते हैं पीछे।
अब इसके बाद राइट आंसर तो इसका क्या है, हाफ मून है। इसके बाद हम लोग देखते हैं फनल स्टेक देख लेते हैं। फनल स्टेक, हैचेट स्टेक और बीक आयरन, इसको भी हम लोग डायग्राम से समझ लेते हैं। तो चलिए चलते हैं डायग्राम में। ये जो डायग्राम आप देख रहे हो ये है फनल स्टेक का डायग्राम। किसका डायग्राम है ये? फनल स्टेक का डायग्राम है ये, फनल स्टेक का स्टॉक का डायग्राम है ये। तो इस डायग्राम में देखोगे आप सिरा, एक सिरा देखो आप कैसा है, एक सिरा आपका नोकीला है, दूसरा सिरा क्या है, सर्कुलर है। तो इसकी ये खासियत होती है कि इसका एक सिरा अर्धवृत्ताकार होता है, दूसरा नुकीला होता है। और इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? इसका प्रयोग किया जाता है कीप की सीमिंग करने के लिए, कीप की सीमिंग करने के लिए इसका प्रयोग किया, किया जाता है। अब हम लोग बात करेंगे हैचेट स्टेक की। तो चलिए डायग्राम देख लेते हैं। ये डायग्राम जो आप देख रहे हो ये है हमारा हैचेट स्टेक का डायग्राम है ये। इसका जो हेड आप देखोगे, यहाँ देखिए ये जो हेड है, ये ऊपर वाला सिरा अगर आप लोग देख रहे हो तो इसका सिरा कैसा होता है, एक सीध में है, कैसा है, एक सीधाई में है और ये तेज़ धार है। मतलब ये सिरा आप देखोगे ये नोकदार है, नोकदार है, एकदम तेज़ धार है और एक तरफ तिरछा है। देखिए नीचे की तरफ ये कैसा आ रहा है, नीचे की तरफ तिरछा है। तो मतलब इसका जो हेड होता है सीधा होता है, तेज होता है और एक तरफ तिरछा होता है। और इसका अगर प्रयोग की बात करेंगे हम लोग तो इसका प्रयोग किया जाता है सीट के किनारों को मोड़ने के लिए, ठीक है, सीट के किनारों को मोड़ने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए चलते हैं हम लोग देखते हैं अगला डायग्राम बीक और बीक आयरन का, ठीक है। ये देखिए जो आपके सामने डायग्राम है ये बीक और बीक आयरन का डायग्राम है। अब ये जो देखिए इसके दो सिरे हैं यहाँ पे, यहाँ पे इसके कैसे, एक सिरा ये है, एक सिरा ये है। तो एक सिरा नोकीला है, दूसरा सिरा कैसा है, आयताकार सिरा। तो इसके मतलब ये दोनों और कहलाते क्या है, ये और ये सिरा, ये हॉर्न कहलाते हैं। हॉर्न मतलब सींग होता है। तो एक सींग कैसा है, एक हॉर्न होता है हमारा टेपर, एक हॉर्न कैसा है, आयताकार। जो टेपर वाला इसकी बात अगर करेंगे, ये वाले सिरे की बात, तो इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, शार्प टेपर जहाँ पे हमको करना होता है शीट को, वहाँ हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। और ये जो आयताकार वाले की बात करेंगे हम लोग, तो आयताकार वाले का प्रयोग करते हैं हम लोग सीमिंग में या फिर रिवेटिंग के लिए हम लोग इसका प्रयोग करते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं हम लोग क्वेश्चन। तो 197 का राइट आंसर क्या था एक बार और देख लेते हैं। इसका राइट आंसर है option number C, half moon stake. आगे चलते हैं 198 नंबर हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। 198 नंबर में क्वेश्चन बोला गया है sheet metal work में इस सहायक टूल का नाम क्या है। ये देखिए हम लोग को एक टूल दे दिया गया और इसका नाम पूछा गया है। ऑप्शन देख लेते हैं हम लोग। ऑप्शन नंबर ए हमारा hatchet stake, option number B funnel stake, option number C half moon stake या option number D round bottom stake. तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर होगा option number D round bottom stake. क्या होगा? राउंड बॉटम स्टेक इसका राइट आंसर है। तो चलिए चलते हैं हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में।
इस क्वेश्चन में देखिए बोला गया है 199 नंबर क्वेश्चन में कि सीट मेटल में इस जॉइंट का नाम क्या है, हमको जॉइंट का नाम बताना है। डायग्राम दे दिया है, ऑप्शन देख लेते हैं। Option number A grooved joint, option number B pen down joint, option number C knocked up joint या option number D double grooved joint. तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, नॉक्ड अप जॉइंट इसे बोला जाता है। क्या बोला जाता है? नॉक्ड अप जॉइंट। सॉरी, ये आंसर गलत हो गया है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। इसमें ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा, डबल ग्रूव जॉइंट। इसमें ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, डबल डबल ग्रूव जॉइंट है। ये कैसा जॉइंट है? ये ये आपका जो जॉइंट है ये डबल ग्रूव जॉइंट है। और इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ पूछी जाती है, कभी-कभी इसमें पूछा जाता है जो सीम है इसकी लंबाई क्या है, मतलब यहाँ जो सी वैल्यू ये बोला गया है ये टोटल लंबाई है सीम की, तो ये लंबाई का कभी-कभी क्वेश्चन में इसका फॉर्मूला पूछा जाता है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है C equal to four W plus, एक मिनट, ये सी का फॉर्मूला होता है C equal to four W plus four T. अब जब डब्लू की बात करें, डब्लू यहाँ क्या है, जो डब्लू है हमारा ये क्या है, फोल्डिंग एज की चौड़ाई है, जो हम लोग शीट की फोल्डिंग एज है उसकी चौड़ाई है। और टी क्या है, जो शीट का थिकनेस है वो हमारी टी है। तो इस फॉर्मूले को भी पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट आपका फॉर्मूला है ये। तो आगे चलते हैं, 199 के बाद चलते हैं 200 नंबर क्वेश्चन में। इसमें बोला गया है स्निप की अधिकतम कटिंग क्षमता क्या होती है। ऑप्शन नंबर ए हम लोग देखेंगे 1.2 millimetre, option number B 2 millimetre, option number C 2.5 millimetre या ऑप्शन नंबर डी 3 मिलीमीटर। तो इसका राइट जो आंसर है, राइट आंसर है option number A 1.2 millimetre. Snip कितना काट सकती है? मैक्सिमम 1.2 मिलीमीटर मोटी शीट को ये काट सकती है। अदर डिटेल की हम लोग बात करेंगे तो अगर मटेरियल की बात करेंगे तो स्निप का मटेरियल क्या होता है, जिस मटेरियल की बनी होती है होता है वो हाई कार्बन स्टील होता है। और स्निप की जो हमारी धार होती है, स्निप की जो धार होती है वो 80 डिग्री पे ग्राइंड होती है। कितने डिग्री? 80 डिग्री पर ग्राइंड की जाती है। टाइप्स की बात करेंगे, स्निप हमारी दो टाइप्स की होती है। पहला होती है हमारी स्ट्रेट स्निप होती है, दूसरी होती है बेंड स्निप। जो स्ट्रेट होती है पहली कौन सी होती है, पहली जो हमारी होती है पहली वो होती है हमारी स्ट्रेट, और दूसरी कौन सी होती है, दूसरी होती है हमारी बेंड स्निप। तो स्ट्रेट स्निप जो होती है उसका प्रयोग किया जाता है सीधी रेखा में कटिंग करनी हो हम हमारी जहाँ पे, या फिर बड़े रेडियस वाले वृत्त का बाहरी चाप काटना हो वहाँ पे हम लोग प्रयोग करते हैं। अगर बेंड की हम लोग बात करेंगे तो बेंड का प्रयोग किया जाता है ब्लेड की जो धार होती, अच्छा बेंड स्निप क्या होती है, इसकी ब्लेड की धार जो होती है वो गोलाई में होती है, इस वजह से इसका प्रयोग छोटे वृत्ताकार पार्ट या चाप काटने में किया जाता है। आगे चलते हैं, देखते हैं 201 नंबर क्वेश्चन।
201 नंबर क्वेश्चन में बोला गया है sheet metal work में सहायक उपकरण का नाम क्या है। हमको ये बताना है sheet metal work में सहायक उपकरण का नाम। ये हमको एक डायग्राम दे रखा है, इसका नाम पूछा गया है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन नंबर ए है funnel stake, option number B hatchet stake, option number C half moon stake या option number D round bottom stake. तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर है option number C half moon stake. इसकी डिटेल अभी मैंने पिछले वीडियो पिछले क्वेश्चन में बताई है, one ninety one seven number question में, उधर आप लोग समझ गए होंगे। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोला है 202 नंबर क्वेश्चन है, इसमें बोला गया है रिविट को अंतिम आकार देने के लिए किस रिविटिंग टूल का उपयोग किया जाता है। तो इसका ऑप्शन देखते हैं। Option number A drift, option number B dolly, option number C rivet set या फिर option number D rivet snap. तो इसका जो राइट आंसर है two hundred two, two hundred two का option number D rivet snap. तो अंतिम रूप देने के लिए मतलब हमको रिविट के जो सिरा है उसको हमको अंतिम रूप देना है, मतलब हेड बनाना है वहाँ सिरे को, तो हम लोग यूज़ करेंगे रिविट स्नैप का यूज़ हम लोग करते हैं। आगे देखते हैं 203 नंबर क्वेश्चन में, इसमें बोला गया है इस रिविटिंग दोष का नाम क्या है। एक डायग्राम दे रखा है और ये दोष क्या है, ये जो किनारे वाले सिरे हैं हमारे वो कुछ बाहर की ओर मुड़ गए हैं रिविट स्नैप में जब हम लोग हैमरिंग की है उसके द्वारा, तो ये दोष का नाम इसमें पूछा गया है। आगे चलते हैं, ऑप्शन देखते हैं इसमें क्या बोला गया है। ऑप्शन नंबर ए हमारा बोला गया है सैंक पर बहुत कम अलाउंस है, ऑप्शन नंबर बी सैंक बहुत अधिक अलाउंस है, ऑप्शन नंबर सी रिविट का सिरा सैंक के साथ केंद्रित नहीं है, या फिर option number D, option number D हमारा रिविट के सिरे सैंक के साथ लंबवत में नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर होगा option number B. Option number B क्या है इसका, इसका राइट आंसर सैंक, सैंक पर बहुत अधिक अलाउंस है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है, सैंक पर बहुत अधिक अलाउंस है, यही आपका राइट आंसर है। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 204 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 204 नंबर क्वेश्चन बोला गया है रिविटिंग में फ्लूइड टाइट जॉइंट बनाने के लिए प्रयुक्त टूल का नाम बताइए। ऑप्शन देखते हैं। Option number A drift, option number B rivet snap, option number C fullering tool या फिर option number D caulking tool. तो हमको यहाँ बनाना क्या है, यहाँ देखते हैं हम लोग, एक मिनट।
यहाँ हम लोग बात कर रहा है रिविट के द्वारा हमको क्या बनाना है, फ्लूइड टाइट जॉइंट, मतलब ऐसा जॉइंट जो लीकेज प्रूफ हो। अब इसमें बात कर रहा है कि ऑप्शन बोला गया, तो इसका जो राइट आंसर है ये फुलरिंग भी हो सकता है, कॉकिंग भी हो सकता है, दोनों हो सकता है, क्योंकि कॉकिंग और फुलरिंग के द्वारा ही रिविट को और सीट के सिरों को जो आखिरी छोर होता है उसको हैमरिंग करके दबाया जाता है, जिससे लीक प्रूफ जॉइंट बनता है। लेकिन अगर एक्यूरेट की हम लोग बात करेंगे तो एक्यूरेट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी आपका फुलरिंग सही होगा। क्यों? क्योंकि इसकी सहायता से प्लेट के किनारों को दबाया जाता है और इससे एक अच्छा फ्लूइड टाइट जॉइंट बनता है। अब और फुलरिंग टूल जो होता है, फुलरिंग टूल के द्वारा जो होता है केवल शीट के सिरे को ही आ, हम लोग हैमरिंग के द्वारा आ, सही कर सकते हैं। जबकि जो कॉकिंग टूल हमारा होता है, ये जो कॉकिंग टूल होता है प्रोसेस सेम है आपका, लेकिन जो कॉकिंग टूल होता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं रिविट का जो हेड होता है उसको दबाने के लिए, रिविट का हेड का जो किनारे होते हैं उनको दबाने के लिए कॉकिंग टूल का प्रयोग करते हैं। कभी-कभी जब कॉकिंग टूल का प्रयोग हम लोग फुलरिंग में भी कर देते हैं। क्यों? तब फुलरिंग में तब करते हैं कॉकिंग टूल का प्रयोग जब कॉकिंग टूल की जो धार वाला हिस्सा है वो शीट की मोटाई के लगभग बराबर हो, तो उस समय हम लोग फुलरिंग कर सकते हैं। और ध्यान देने वाली बात है कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि फुलरिंग तथा कॉकिंग करने के लिए जो प्लेट जो होती है उसका जो सिरा होता है उसको 80 डिग्री से लेके 80 डिग्री से पिचासी डिग्री, 80 टू 85 डिग्री तक हम लोग टेपर करते हैं। हमको शीट के सिरे को हमको टेपर करना पड़ेगा, ये ध्यान देने वाली बात है। और कितना टेपर रहेगा? 80 डिग्री से पिचासी डिग्री तक। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। 205 नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया है देखते हैं। 205 नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि मोटी शीट्स को काटने के लिए, जो मोटी शीट्स होती हैं उसको काटने के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम बताना है हमको। ऑप्शन की बात करेंगे, ऑप्शन नंबर ए है bent snip, option number B lever shear, option number C straight snip या option number D circle machine. तो इसका जो राइट आंसर होगा, राइट आंसर होगा आपका option number B lever snip. Lever snip के द्वारा क्या होता है कि हम लोग मोटी शीट्स को काट सकते हैं। ये हैंड ऑपरेटेड होती है लीवर स्निप। इसका पिछली वीडियो में मैंने डायग्राम के थ्रू इसको मैंने समझाया भी है, आप लोग वहां जाके इसको आगे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं हम लोग two two hundred six number question. इसमें बोला गया है तीखे मोड़ या जिसे बोलते हैं शार्प बैंड बनाने के लिए किस स्टेक का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन देखेंगे, option number A funnel stake, option number B hatchet stake, option number C half moon stake या ऑप्शन नंबर डी बीक या बीक आयरन। तो 206 नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option number B hatchet stake. Hatchet stake का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? जहाँ हमको तीक्ष्ण से तीक्ष्ण आकार के कॉर्नर बनाने होते हों वहाँ पर, या फिर तीक्ष्ण मोड़ होता है, उसके लिए हम लोग हैचेट का प्रयोग करते हैं। अभी पिछले ही क्वेश्चन पे हमने डिस्कस किया इसके बारे में। आगे चलते हैं 207 नंबर क्वेश्चन में देखेंगे इस स्टेक का नाम क्या है। इस स्टेक का नाम क्या है, ये डायग्राम दे रखा है। ऑप्शन देखेंगे हम लोग। ऑप्शन की बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर ए है horse, option number B beak iron, option number C funnel stake या option number D crushing iron. Option number D क्या बोला गया है, क्रशिंग आयरन। तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है फनल स्टेक। फनल स्टेक क्या होता है, एक सिरा नुकीला होता है और दूसरा सिरा कैसा होता है, अर्धवृत्ताकार होता है। ठीक है, अभी मैंने पिछली वीडियो में इसके बारे में डिस्कस किया है। आगे चलते हैं टू हंड्रेड एक एट नंबर क्वेश्चन में देखेंगे। बोला गया है टिन की चादर की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का उपयोग किया जाता है। Option number A resin, option number B paste, option number C zinc chloride या option number D ammonium chloride. तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर है option number C zinc chloride. अब रेजिन पेंट और एल्युमिनियम क्लोराइड का जो ये जो इसके बारे में अगर आपको डिटेल जाननी है तो हमारी पिछली वीडियो में आप जाके 180 नंबर क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो उसमें आपको अदर डिटेल मिल जाएंगे। आगे चलते हैं 209 नंबर क्वेश्चन में। 209 नंबर क्वेश्चन में बोला गया है रूफिंग और पैनलिंग के लिए शीट धातु के जोड़ में किस सीम का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन देखते हैं। Option number A lap seam, option number B double seam, option number C grooved seam या option number D double grooved seam. तो जो बोला गया रूफिंग हमको करनी है या पैनलिंग, तो रूफिंग और पैनलिंग के लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं वो हम लोग डबल ग्रूव्ड सीम का प्रयोग हम लोग करते हैं। आगे चलते हैं, इस क्वेश्चन में हम लोग थोड़ी अदर डिटेल भी देख लेंगे। अभी इसका राइट आंसर क्या था हमको पता है कि राइट आंसर जो है आपका डबल ग्रूव्ड है। लेकिन अगर हम लैप सीम की बात करेंगे, लैप की, तो लैप जो होता है ये सबसे आसान जोड़ होता है। मतलब ये अगर बात की जाए तो जॉइंट में सबसे आसान जोड़ है। और इसमें क्या करते हैं, जो दो पार्ट्सों को हमको जोड़ना होता है उसके सिरों को एक दूसरे के ऊपर चढ़ा देते हैं और चढ़ाने के बाद हम लोग सोल्डरिंग क्या करते हैं, हम लोग सोल्डरिंग करेंगे या फिर ब्रेजिंग कर देंगे। सोल्डरिंग और ब्रेजिंग करके हम लोग जोड़ बना लेते हैं। अगर हम लोग बात करेंगे डबल सीम की, तो जो डबल सीम जॉइंट होता है इसमें क्या करना है, तो कुछ नहीं करना होता है। इसमें जो सिंगल सीम हम लोग जॉइंट बनाते हैं और उसी सिंगल सीम का जो जोड़ होता है उसी जॉइंट को हम लोग अगर ऊर्ध्वाधर कर दें ऊर्ध्वाधर अगर हम लोग कर देंगे मतलब वर्टिकल अगर कर दिया जाए तो वो डबल सीम हो जाता है। अगर हम ग्रूव्ड की बात करेंगे, ग्रूव्ड सीम क्या होता है? ग्रूव्ड सीम क्या होता है कि जब हम लोग ग्रूवर का यूज़ करेंगे, ग्रूविंग टूल होता है ना जो ग्रूव्ड ग्रूवर जिसको बोला जाता है, अगर हम ग्रूवर का, का, का प्रयोग करके हम लोग जोड़ को लॉक करेंगे तो ग्रूव्ड सीम जॉइंट कहलाता है। आगे चलते हैं 210 नंबर क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं। 210 नंबर क्वेश्चन में बोला गया है कि रिविट इंटरफेसिंग क्या है। रिविट इंटरफेसिंग क्या है ये हमसे पूछा गया है। ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन नंबर ए चादर की मोटाई, ऑप्शन नंबर बी रिविट का व्यास, ऑप्शन नंबर सी हेड बनाने के लिए लंबाई, या ऑप्शन नंबर डी रिविट के लिए आवश्यक कुल लंबाई। तो 210 नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका राइट सही कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, हेड बनाने के लिए लंबाई। तो जो रिविट इंटरफेस क्या होता है कि जो हम हेड बनाने के लिए जो शैंक की लंबाई रहते हैं वही हमारा रिविट इंटरफेस कहलाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज हम लोगों ने 20 क्वेश्चन का, मैंने 5 क्वेश्चन बढ़ाया है, 20 क्वेश्चन आज हम लोगों ने लिया है डिटेल में पढ़ने के लिए, क्योंकि आज समय थोड़ा ज़्यादा मिल रहा था, मैंने कहा कि थोड़ी लंबी वीडियो बना लेते हैं, इसीलिए 20 क्वेश्चन हम लोगों ने लिया है। तो आगे भी हम लोग ऐसा करते रहेंगे, जहाँ पे हम मुझे लगेगा कि अगर समय हमारे वीडियो छोटी है तो वीडियो को बड़ा करने के लिए हम लोग थोड़ा 5-6 क्वेश्चन हम लोग बढ़ाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्वेश्चन से शुरू करेंगे 211 नंबर क्वेश्चन से, और ऐसे ही डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए, और कोई सजेशन हो या आपको कुछ डिटेल जाननी हो तो आप कमेंट करके मेरे से बोल सकते हो। और अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Okay, thank you.